देखिए इस्टूडेंट पहले आपको ये सब सीखना होगा इसलिए पहली ये इंट्रोडेक्शन की कलास मान लीजिए एक्सरसाइज अगली कलास से करवाएंगे लेकिन पहले ये समझना जरूरी है पहले आता है आपका प्रकृत संख्या जिसे नेचूरल नंबर बोलते हैं ये सब ही वास्तिविक संख्या के अंतरगत ही आते हैं रियल नंबर के अंतरगत आते हैं तो नेचूरल से अस्वश्ट होता है आपके दिमाग में आता होगा पेड़, पौधे, नदिया, पहाड नेचूरल ना प्रकृतिक जी बिल्कुल वैसे ही मतलब ऐसी संख्याएं ज जिने हम गिन सकते हैं वो प्रकृतिक संख्याएं कहलाती हैं जैसे मैं बोलूं कि हमारे हाथ में 5 अंगुलियां है तो आप ऐसे कह सकते हो 1,2,3,4,5 ऐसे तो नहीं कहोगे ना 0,1,2,3,4,5 कुछ भी चीज अगर आप गिनते हो तो एक से सुरू करते हो ना ऐसा तो नहीं को होगे तो ऐसे समझ लो जिन संख्याओं को हम गिनते हैं वो प्रकृतिक संख्याएं कहलाती हैं पारिभासा मैंने कई तरह बता दिया आप फिर पीछे करके वीडियो को सुन लीजिए और लिख लीजिए उधारण के लिए इसके एक्जामपल हो जाएंगे अगर तो उधार प्रकृतिक संख्याओं के परिवार में जब हम सुन्ने को सामिल कर लेते हैं तो इस तरह से बनी संख्याएं वो पून्हें कहलाती हैं बस सुन्ने के बिना तो सब अधूरा है सुनने के बिना आप कहां तक पढ़ सकते हो गिंती, केवल नाइन तक पढ़ सकते हो, बस उसके आगे नहीं जा सकते हो, टेन बनेगा नहीं सुनने के बिना, ठीक ना, बात समझना, अगर आपको गिंती पढ़ना है, आपको मैत पढ़ना है, तो जब तक पूर्ड संख्या नह नहीं हुई थी तब मैथ बहुत लिम्टेड ही थी एक परकार से आगे देखो पूर्ड संख्याएं किसे कहते हैं इसकी परिभासा कैसे लिखोगे डेफिनीशन प्रकृतिक संख्याओं के परिवार में सूनने को सामिल कर लेने पर बनी संख्याएं पूर्ड संख्याएं कहलाती हैं प्रकृतिक संख्याओं के परिवार में सूनने को सामिल कर लीजिये बस ये 0, 1, 2, 3 मतलब प्रकृतिक संख्या रहेंगी लेकिन 0 को मिला लो आगे बस ये हो गई पूर्ण संख्या है इसके अलामा साथियों आता है integer number integer number को बोलते हैं पुडांक पुडांक के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा धन पुडांक, रिड पुडांक है ना negative integer, positive integer ये सब चुना होगा लेकिन इसकी definition कैसे दोगे इसकी definition कैसे दोगे आपने देखा होगा number line ये संख्या रेखा जिसमें बीच में 0 होता है दाहिनी साइड ये plus 1 होता है फिर plus 2 होता है फिर plus 3 होता है फिर इधर साइड में देखो तो minus 1 इधर देखो minus 2 ये minus 3, ऐसे ऐसे होता है तो यहाँ पर ये समझो कि इस संख्या रेखा पर जितनी संख्या है दाहिनी साइड है वो plus है जो 20 साइड है वो minus है इसकी परिभासा आप ऐसे दे सकते हो पुडांग संख्या की कि minus अनंत minus अनंत से ले करके plus अनंत तक की सभी संख्याएं पुडांग संख्याएं कहलाती है क्योंकि ये minus वाला भी इधर अनंत तक बढ़ता जाएगा इसकी कोई limit नहीं होगी कहा तक जाएगा तीन के बाद 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1000, 10, 2000, 2000, 2000, 28, 2000 बढ़ता जाएगा इधर भी ऐसे जाएगा तो चाहिए ऐसे कहो कि minus अनंत से plus अनंत तक की संख्याएं पुडांग संख्याएं कहलती है या फिर ऐसे बोल सकते हो संख्या रेखा पर उपस्तित दनात्मक और रिडात्मक सभी संख्याओं को मिला करके पुडांग संख्याएं बनती है तो ये आपको concept आना चाहिए उसके बाद 10th में टाप करने से आपको कोई रोंक नहीं सकता है आपसे निबेदन यही होगा कि आप लोग अपने दोस्तों को खूब क्लास सेयर करिए जितने भी आपके मित्र 10th में पढ़ने वाले है सभी को क्लास सेयर करके बिल्कुल आग लगा दो कि भीया क्लास 10th की नई बैच शुरू हो गई है घर बैठे मैच सी को किसी की कोचिंग में नहीं जाना है कहीं नहीं जाना है ठीक ना तो आप डेली उपस्तित हो जाएए सुबह 8 बज़े से कोई परकार की आपको प्रेसानी है उपर नमबर दिया गए आप हेल्प ले सकते हैं डारेक्ट फोन काल करिए पहले नमबर पर वाटसप भी कर सकते हो दूसरे पर नहीं करना अगला देखिए तोस्तों अगला है समसंख्याएं समसंख्या को इंगलिस में इबेन नमबर बोलते हैं और उसके बाद है बिसमसंख्याएं बिसमसंख्या को इंगलिस में और नमबर बोलते हैं आपने बहुत बार इनके बारे में सुना होगा बाच्पन में लोग कहते हैं कि वो संख्याएं जो दो से पूरी तरह से कड़ जाती हैं वो संख्याएं कहलाती हैं लेकिन जो दो से पूरी तरह फिर नहीं कड़ती हैं वो भी संख्याएं कहलाती हैं लेकिन हम इसको नहीं मानते हैं, ऐसा इसलिए, क्यूं? क्यूंकि आपको आगे चलके समस्या होगी जब बड़ी-बड़ी संख्या होगी, तब फिर आपको भाग दे के काटने में दिक्कत होगी, मतलब परिभासा तो सही है, लेकिन प्राव्लम होगी, इसलिए आप ऐसा कह सक तो कि वह संख्या हैं, जिसका लाश्ट डिजिट, यानि कि आंती मंक, 0, 2, 4, 6, 8, आधी, आधी नहीं स्वरी, बस इतना ही, आता है वो समसंख्या कालाती है, मतलब वह संख्या जिसका आंती मंक, 0, 2, 4, 6, 8 में से आता है, वो समसंख्या कालाती है, जैसे एक्जामपल के ल लाश्ट डिजिट इसमें सेबन है सेबन इनमें से कोई भी नहीं है इसलिए वो समसंख्या नहीं है बिसमसंख्या है लेकिन अगर इसमें हमने जैसे यह आठ लिख दिया वैसे यह समसंख्या हो गई अब मैंने इसमें वन लिख दिया यह फिर भी समसंख्या हो गई लेकिन ल लाश्ट का डिजित अगर 0,2,4,6,8 है तो वो संख्या कहलाती है अगला है विसम संख्याइं यानि कि और नमबर क्या होती है इसी का जेस्ट अपोजिट जो बच रही पांच संख्या उसी को लिखोगे वह संख्याइं वो संख्याइं जिनका लाश्ट डिजित 1,3,5,7,9 हो वो भीसम संख्या यहानि ऑड नंबर कहा लाती है ठीक ना बस आपको सिर्फ संख्या का लाष्ट डिजिट देखना है लाष्ट डिजिट इन में से अगर रहे तो वो आप समझ जाओ की सम है की भी सम तीक ना बस सिर्फ लाश्ट डिजिट देखो जैसे एक एक जामपल के लिए देख लो यार 9 8 7 2 5 0 0 3 इसका लाश्ट डिजिट देखो तीन है तीन है जो कि इसमें से देखो बिसम वाले में आरा ना इसमें से कोई भी एक आना चाहिए तो यह पूरी संख्या क्या है बिसम संख्या देखों में नहीं आता है समन तो बात समझते होंगे इस तरह से जिन संख्याल में लाच्ट डिजिट इव वह सम होती है जिनमें इनमें से आता 0 1 3 यार इसमें भी 0 लिखाओ सॉरी इसमें 0 नहीं रहेगा जिर तो सम वाले में 5 इसमें 5 इसमें ठीक जिसमें 1 3 5 7 9 9 वह भी सम होगी तो यह हो गई सम और विसम की कहानी आप इने जल्दी से चाप लीजिए और फिर याद कर लीजिए जुबानी आगे बढ़ते हैं अगला जो टापिक है उसको देखना भाजे और अभाजे संख्याएं क्या होती है और हाँ इस कलास को भी लाइक ने कियो तो जल्दी स कर दो जिससे कि हर एक कलास मिल सके और वीडियो को यूट्यूब पर कताई डाउंलोड नहीं करना ऊपर नमबर दिया गया अगर लिंक नहीं मिल रही तो आप मांग सकते हो लेकिन अगर डाउनलोड करोगे हर दिन कलास तो फिर यूट्यूब पर आपको देखने को कलास नह बहुत महत पूर्ण हैं भाजे और अभाजे संख्या हैं जिन्हें कमपोजिट और प्राइम नंबर कहा जाता है इनको समझने के लिए आपको फैक्टर आने चाहिए और अगर आप फैक्टर जानते हो तो बहुत अच्छी बात है देखो फैक्टर क्या होता है जैसे मैं आपको यहाँ पर छोटा सा दिखा दूँ जैसे मैंने फोर लिखा है तो फोर को हम टू इंटू टू लिख सकते हैं यह आप सभी जानतों बच्छवन में बहुत बार पड़े हो तो यह जान लो भाजे संख्या क्या होती है वो संख्या जिसके दो से अधिक फैक्टर होते हैं जिसके दो से अधिक गुड़नखंड होते हैं वो भाजे संख्या कालाती है और वो संख्या जिसके दो से अधिक गुड़नखंड नहीं होते हैं वो अभाज संख्या कालाती है जैसे हमने लिखा है चार ना आप कहोगे कि ये तो फिर अभाज संख्या हो गई क्योंकि इसके दो ही गुड़नखंड है ऐसा नहीं है इसका एक गुड़नखंड एक भी है ठीक हाँ इसका एक गुड़नखंड एक भी है और हमने क्या निकाला है इसके गुड़नखंड की है न देखो गुड़नखंड या फिर इसे एक बात और भी बोल सकते हो जैसे मैं आपको बताऊं इसकी जो डिफिनीशन एक त इसके अलावा किसी और भी एक संख्या से पूरी तरह से भी भाज़े होती है। इधर example देख लो गुड़न खंड वाला आपको थोड़ा लंबा लग रहा था जैसे मैंने ले लिया 4 आप देखो 4 किस से किस से कटेगी पहला number तो हर एक संख्या खुद का एक परकार से क्या होती है भाजक होती है तो 4 से अगर 4 को आप भाग करोगे तो यह 1 आाएगा यानि 4 से 4 पूरी तरह से डिवाइड हो रहा है मतलब एक संख्या से ते डिवाइड हो गया अब अगर हम बात करें 4 की 1 से तो 1,4 जा 4 यह 4,1 से भी पूरी तरह से डिवाइड हो गया इसके आगे अगर हम बात करें 4 की तो क्या होगा इसको हम 2 से भी पूरी तरह से काट सकते हैं किसे 2 से देखो ये 2 तो जा 4 तो ये कितना हो गया मतलब 2 से भी डिवाइड होगे अपना पूरी तरह से यानि ये 2 से भी कटा 4 से भी कटा 1 से भी कटा तो हम कह सकते हैं कि जो 4 है वो 2 से भी पूरी तरह डिवाइड है 4 से भी डिवाइड है 1 से भी डिवाइड है यानि ये 1 से भी कट रही और खुद से भी कट रही इसके अलामा एक और संख्या है यानि कि 2 से भी कट रही अधा ये भाजे संख्या है समझ गए ना ऐसे याद कर लो ज़्याद अच्छा रहेगा वो संख्या जो एक से कटे खुद से कटे कटने का मतलब यहाँ पूरी तरह कटे सेसफल जीरो आए ठीक है? उसके अलामा किसी और भी एक संख्या से कटे मतलब एक से तो कटे ही खुद से भी कटे और किसी और भी एक संख्या से कटे तो वो भाजे संख्या कहलाती है अब भाजे की जो परिभासा है इसके ज़श्ट थोड़ा सा उल्टा होती है जैसे एक एक जामपल देखो हमने लिख दिया तेरा थार्टीन अब अगर हम थार्टीन की बात करें तो थार्टीन एक से कटेगी वन वन जा वन थ्री उतारोगे थ्री और थार्टीन खुद से भी कटेगी मतलब थार्टीन को थार्टीन से ही डिवाइड किया जा सकता है ये जीरो आ गया लेकिन क्या यह 1 से और 13 से तो कट गई और भी किसी से कटेगी कोई बताएगा है कोई संख्या जिससे यह पूरी तरह से completely divide हो जाए आप सोच लो दिन भर सोच और रात भर कोई ऐसी संख्या नहीं है जिससे यह कट जाया और नहीं कटेगी किसी और संख्या से है ना जैसे सेबन ले लो एक से कटेगा साथ से कटेगा बाकी किसी से नहीं कटेगा यहाँ पर अगर मैं बोलूं बारा ले लो तो बारा भाया दो से भी कटेगा तीन से भी कटेगा चार से भी कटेगा एक से भी कटेगा हाँ इसमें एक से मैंने पहले ही कट दिया है तो ये देखो चार संख्या से कट रही पूरी-पूरी ये देखो तीन संख्या है तीन अंग से कट रहा पूरा-पूरा मतलब दो से ज़्यादा हो रहा है लेकिन इसमें दो से ज़्यादा कभी नहीं होगा जो भी अभाजे संख्या होंगी चाहे जो देख लो 101 ले लो 1 से कटेगा 101, 101 से कटेगा बस बागी किसी से नहीं कटेगा अनतिफ ले लो एकतिफ ले लो 47 ले लो 43 ले लो ये सबी आभाजे संख्याइं कहलाती हैं समझ में आ गई ना बात नोट कर लो जल्दी जल्दी फटा फट परिभासा मैं बोल रहा हूं जो उसको लिखो क्योंकि मैं लिख के नहीं दिखा रहा हूं आपको कंसेप्ट सिखा रहा हूं आप चाहो तो लिख भी सकते हो वो संख्या जो एक से पूरी तरह से विभाजे हो और खुद से भी पूरी तरह से भी भाजे हो लेकिन इसके अलावा किसी और भी संख्या से भी भाजे ना हो वो अभाज संख्याएं कालाती हैं इंगलिस में इनको प्राइम नंबर के नाम से भी जाना जाता है इसके बाद है परमिय संख्या और अपरमिय संख्या देखो ये परमिय अपरमिय क्या होता है दो कि अभी तक सीखा होगा कि वह संख्याओंगिन को प्षाय परदर्सित कर सकते है वह रेफनल नमबर पहलाती है और यह नहीं को पहलाव के फार में नहीं कर सकते हैं वो कि ए रेफनल कहलाती है है बेलकुल सही जबाब है यह यह जानned कि वह संख्या है एक परकार से रेफनल नंबर होती है जिनको आप पी अपान क्यू के फार्म में लिख सको लेकिन पी अपान क्यू फार्म होता क्या है कैसे लिखते हैं इसको जैसे देखो हम आपके सामने खड़े एक चास्मा लगाए ना लेकिन हम अगर यह निकाल दे तो आ मोदी जी वाला पहिंग लेते हैं देखें ना तो वैसी दसा में आप इंसान को पहचान नहीं कोई पहचान पाएगा पास से भी जो बहुत अच्छे से नहीं जानता वो नहीं पहचान पाएगा कौन है चेहरा चुकी ढग जाएगा लग हो जाएगा ना लोग मास्क लगा सम॥ लोग नहीं पहचान सकते कौन है तो ओयसे वह वो क्या करना है मुस्द करना है उन dabei कर चेहरा क्लियर है इसके ऊपर कोई लुवाल नहीं इस명 스म अब भी दिखाऊंगा बवाल न चाहिए तो इसे आप लिख सकते हो 2 upon 1, यानि ये रेफनल नंबर है, क्यों? क्योंकि ये P एक नंबर है, Q एक नंबर है, ये दो ये भी एक नंबर, ये भी एक नंबर है, ये इसके बराबर है, इसको लिख सकते हो बराबर, ये रेफनल नंबर है, लेकिन अब आप समझो कि है कौन नह रहो अंडर रूट वाला इसको आप हटा नहीं सकते हो किसी भी तरह से कि हटा सकते हो बोलो कोई उपाय है क्योंकि दो जो है यह पूर्ड वर्ग संख्या या फिर गहन पूर्ड गहन संख्या है ही नहीं कुछ भी नहीं है यह तो इसका जो है वर्गमूल पूरी तरह फिन नह अब कुछ और इस्टूडेंट अपने दिमाग में यह बसा लिया होंगे कि बाइया चलो जिस पर अंडर रूट लगा है वही रेफनल होती है जिस पर वर्गमूल का चिन लगा होता वही रेफनल नंबर का लाती है पर मिय संख्या होती है यह कोई इसका मार्क नहीं मिल गया क कोई इसकी गारंटी सर्टिफिकट नहीं हो गया कि वर्गमूल का चिन है तो वही रेफनल ही होगी वह रेफनल भी होती है देखो कैसे उपर देखना बहुत ही मन से समझा रहा हूं दिल से और हाँ अगर आपके दिल में थोड़ी सी भी जगा होगी दया होगी न तो चैनल क सब्सक्राइब करके दोस्तों में सेयर करना आपको मैं एक बात दिखाने वाला हूँ जो कि लोगों को नहीं बताया जाता है इस समय रातरी के बारा बच कर चववन मिनट हो रहे हैं आप देख रहे होंगे 0054 24 गंटे का टाइम चलता इसमें मतलब हमें एक बज़े दो बज जैसे अंडर रूट 25 लिख दिए ना अब कहोगे कि भाईया ये तो इसके बरावर नहीं हो सकता है हाँ नहीं हो सकता सही बात है ये अभी इरेफनल नंबर है लेकिन इसको रेफनल बनाया जा सकता है जैसे कुछ बच्चे होते हैं कुछ बिगड़े होते हैं कुछ पूरी बिगड़े होते हैं मतलब बरबाद होते हैं जैसे बोलते हो इसका मतलब ये कि जैसे पढ़ते लिखते नहीं है गूमते ही दर घरवालों का कहना नहीं मानते हैं अपने टीचर का कहना नहीं मानते हैं बत्तमीजी करते हैं गाली गलोच करते हैं समझ रहे हो ना आप लोगो जिनको नहीं सुधारा जा सकता है अगर टीचर मार दिया तो उसको कहेंगे चला रहबा कहा मार बात हो रास्ता मिलिद बता इत्वा है तो वो टीचर को भी मारेंगे रास्ते में अगर मम्मी पापा मार दिये तो मुबाइल फोड देंगे या फिर कुछ ऐसे भी होते हैं मम्मी पापा को भी उल्टा उल्टा बोल देते हैं या फिर क्या करेंगे खाना ही नहीं खाएंगे कुल मिलाके मतलब यह कि वो सुधरेंगे नहीं किसी भी तरह से वो नहीं सुधरेंगे नहीं डरेंगे आज के जमाने में ऐसे बच्चे जादा मिलेंगे तो वही बात मैं यहाँ बताने वाला हूँ कि यह उस तरह के बच्चे हैं जो नहीं सुधरने वाले हैं मतलब इसमें से अंडरूट कभी हटने वाला नहीं तो यह रिफनल ही रहेगा लेकिन यह बच्चा बिगड़ा जरूट था लेकिन यह सुधर सकता है तो इसको हम रिफनल नंबर बना सकते हैं कैसे देखो चुकि हम जानते हैं अंडरूट यह जो लिखा है न भाईया 25 इसका वर्गमूल आप निकाल सकते हो वर्गमूल निकलेगा तो अच्छा ताजा सा 5 आएगा 5 बटाएक हो जाएगा अब यह क्या हो गया यह इसके बराबर लिख सकते हो अब अब यह रिफनल नंबर हो गया लेकिन यहां पर रिफनल नंबर नहीं था समझ गे ना तो यह होता है रिफनल और इरिफनल की कहानी चीक जामपल आपको दे दे रहे हैं रिफनल इरिफनल में देखो जो दसमलो की संख्याएं होती हैं वो भी पर्मिय संख्याएं कालाती है जैसे पांच हो गया बारा हो गया एक हजार हो गया दो दस्वमलो पा लग भग में इसबी आपर्मिय संख्या होती है इसमें एक और भी ले लो जीरो भी पर्मिय है इसमें पाई अपर्मिय संख्या है अंडर रूट में कुछ भी संख्या लिखोगे जो क्या होगी जिसे बोलते हैं पूर्ड वर्ग संख्या ना हो जिसका completely वर्गमूल ना निकले वो सभी अपर्मिय संख्याएं कालाती हैं लेकिन ऐसा नहीं करना यह अंडरूट छतिफ लिख दो तो यह पर्मिय है क्यों क्योंकि उसका वर्गमूल निकल जाएगा अंडरूट 119 लेकिन अगर अंडरूट 111 लिख देंगे तो क्या होगा यह पर्मिय होगा क्योंकि इसका वर्गमूल नहीं निकलेगा यूकलिट विभाजन पर्मिय का यह आपका जो पहला कुश्चन है एक्सरसाइज 1.1 में क्या कहता है कह रहा कि निमनलिकी संख्याओं का एचसी अप बालने के लिए यूकलिड Di torchon algorithm का पर्योग किजिए सबसे पहले आप द्हान दो यूद 210 algorithm यह यूचलिट विभाजन विभाजन पर मेरत दोनों आंटा को जाता है क nell कि गौरिटम को बहुत बड़ा जानवर नहीं है अल्य गौरिदम को ऐसे संजो आसान मासमें कि जैसे अगर आप रोटी बनाते हो तो रोटे बनाया जाता है कि तो आटा मैं एकक भार मिंखना जाता है पहले लोग आटा लेते हैं उसको चालते हैं उसमें पानी डालते हैं उसको गूंजते हैं उसको मतते हैं फिर उसको मतलब तयार कियाता है फिर वो छोटा-चोडा चकवा काटा जाता है फिर बेला जाता पिर रोटी बनती इतनी परकिरिया होती है तो यह जो करम बद तरीका ह वही एल्गोरिधम कहलाता है ऐसा तो नहीं कि किसी को रोटी बनाना है तो पहले आटा लेकर के उपटा-फट तावा पर रखके पकाने लगेगा सीरियल वाइज काम करेगा ना पहले आटे में आटा पहले चालेगा मनलो कुछ लोग नहीं चालते ना चालेगा ठीक है लेकिन फाल न इसे नहीं कि पानीगा एी बना ले द्पाद में आटा मंतले हैं मतलब करमभध तरीके से करेंगा वो जिसको आटा चालना पहले चाल ले का यग तभी गूथेगा अइसा तो कोई नहीं करता ना कि पहले आटा गूथ लिय पिर चल झालेगा तो एलिगोर्ध में ए तो इसका एलोगार्दम का यही मतलब होता है कि किसी कारे को करने के लिए बिभीन चरणों से गुजरना पड़ता है जब समस्या के समधान है तू बिभीन चरणों को करम बद्ध करके लिखा जाए तो इसी को अलेगोर्द्यम कहा जाता है कोई बताया नहीं होगा आपको डारेट सब कुष्चन करवाने लगते हैं तो इसमें क्या है ना पता है यह काहल यह इसमें दिया है आपको जैसे HCF करते हो वह ऐसे ही करना है जो आपने पहले बच्पन में सुना होगा भाज बराबर भाजक बुड़े भागफल दंसेसफल वही होती है यह उकलिट विभाजन परमेई का उसी पराधारित होती है लेकिन इसमें थोड़ अफ़ा चेंजिंग हो जाता है HCF निकालते समय वह मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कलास को पूरा देखना भागना मत मैं आपसे बार-बार बोल रहा हूं पूरा देखना इस्टुडेंट्स अगला एक वर्ड है जो कि कहा जाता है परमेई का आपने सुना होगा परमिये है यह फलानी परमिये का परियोग करते हुए यह परमियों गरा क्या होती है यह परमेई का क्या है देखो यह प्रेमिका नहीं है परमेई का है ध्यान से समझना इसमें दुन और अब उस्टाब पर मेरे का है इनिको सिध्द करने के लिए पहले से आपको मंध्वनदें करना पड़ता है लेकिन इसे आप ही नहीं सिध्द करेंगे, इसका बड़े-बड़े गडगों ने सिध्द कर दिया है कि यह दर रहा है, यह रोड है बही cay इस पर आँ जाना है बस तो उसी तरह से क्या करते हैं हम लोग उसी ढर्रप चल देते हैं इसे ऐसे समझ लो कि जैसे हमारे बड़े महापुरुस हुए थे स्वामी विवेका नंद, डाक्टर एपीजी अब्दुलकलाम और और जो भी बड़े महापुरुस हैं पहले के हम लोग उनके बनाए ढर्रों पे चलते हैं मतलब कहने की ये बात है उनको हम लोग मतलब एक अपना प्रेरक मानते हैं ना मानते हैं ना कहते हैं हम उनसे बहुत परभावित हुए हैं उन्होंने बहुत अच्छे काम किये थे हम भी करेंगे तो ऐसा क्यूं कहते हैं तो वूद क्यों कहते हैं कि वो सिध्ध कर चुके हैं कि उन्होंने अच्छा काम किया था उनका काम आप देख रहे हैं आपको समझ में आ रहा है कि सौमी विवेकाननद जी ने और अपधुल कलाम ऐसे जो भी महापुरूष है उन्होंने अच्छा काम किया, उन्होंने सिद्ध करके दिखाया है, तो इसलिए हम लोग उनके चले या फिर कहे मारगों पर चलते हैं, उनकी अच्छी लाइने पढ़ते हैं, इसको स्वामी विवेका नुन जी ने कहा था, एक लच्छ निरधारित करो, और उसी पर चलो, एक सूत्र है, एक पर्मिय है, यहां एक कंडिशन है, कि जहां आर जो है, वो जीरो के बराबर होगा, या फिर जीरो से क्या होगा, बड़ा होगा, और उससे बड़ा होगा भाजक, कहने का यह मतलब है, इसका तात्य पर आप समझोगे, जब इसको मैं हिंदी में आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखो, इसको मैं लिख रहा हूँ, देखिए ध्यान से इसको लिख लिजिए, स्क्रीन साट ले लिजिए, चलिए, और हाँ ये कला सुबह आठ बज़े से हर दिन होती है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आन करिए, सुबह आठ बज़े से आप इसे यूटूब पर देख सकते हैं, अगर आप डेमो देख रहे हैं, तो पीवियर स्टडी अप डाउनलोड करके पूरी कलास वहां से इकठा देखिए, देखिए आप जो बाते होंगी आपके बुक से होंगी, ध्यान देना, अब हम आपके बुक में आ इसी का ही रूप है यहां पर इंगलिस में देख लो, डिवीडियंट इकल डिवाइजर इंटू क्वाइसियंट फ्लस रिमाइंडर होता है, यहां पर जो परमेइका है, इन्होंने कहा है कि यह दी, कोई भाजक जो है, वो क्या है, बी है, और भागफल क्यू है, और उसका स हुआ है, इसी पर अधारित है, लेकिन इसमें जो कंडिशन है, वो देख लो, कोई नया नहीं, वही पुराना है, कर रहा कि आर जो है, वो जीरो के बराबर हो, या फिर जीरो से क्या हो, बड़ा हो, जीरो से चोटा नहीं हो सकता है, इसका यह मतलब है, कि यहां पर सेसफल यह जो सेसफल आया एक, यह यह तो जीरो हो, यह जीरो से बड़ा हो, मतलब जीरो से चोटा नहीं हो, कहने का मतलब माइनस में नहो, माइनस ओन आ जाए, माइनस दो आ जाए, माइनस पांच आ जाए, कोई ऐसा भाग देखे हो, जिसमें सेसफल माइनस आये, इफा नहीं होत कभी कभी सेसपल 0 भी आ जाता है, कोई नई बात नहीं है, एक कंडिसन और है, कि जो R है, वो B से चोटा होगा, मतलब भाजक से हमेशा चोटा होगा, किस से, इस से, देखो 2 से 1 चोटा एक नहीं, है न, कहीं कहीं अगर बड़ा आ भी जाता है, तो दुबारा फिर से भाग चल आ जाता है, लाष्ट में उससे छोटा ही बचता है जाद रखना, कहीं भी किसी भी नमबर से भाग देंके धेख लो जो सेसपल आएगा, वो B से छोटा ही होगा, जैसे धेखों, हमेशा जो से भाग आएगा, वो B से थो सेस्पल ज्यादा पच्छता ही नहीं है दूसरी बात किया है दूसरी बात इस्में यह कंडिसमें कि जो सेस्पल आता है वो हमेशा है जीरो से बढ़ा आता है या तो empower यहा जी माइनしますक grenades तो कुल्मिला करके इसका मतलब आप समझ गए हो जो यह बगल में लिखा रहता है इसका यही मतलब हुआ यह बड़ा का चिन न लगाई तर साइड को तीक है देखिए अब हम आपको बुक वाले सवाल पर भी ले चलेंगे लेकिन आप पहले मतलब समझ लो अच्छे से तो यह चीज आप जानते हो इसी पर आधारित यूकलिड एक बग्यानिक थे गड़ी तक थे बग्यानिक नहीं थे गड़ी तक थे उन्होंने अपना एक पर्मिय दिया था एक सूत्र सिद्ध करके दिया था कि भाज्य बराबर भाज्य गुड़े भागफल दान सेसफल होता है चल बचता इसे रिमाइंडर बोलते हैं इसे इंग्लिस में डिवाइजर बोलते हैं इसे बोलते हैं डिवीडियंड इसे प्रक्ष यामंति ε 노력 कर लो नोइस की तो और धूज किटना यहां परीर भाजक की तना है दो है भागफल कितना है साथ première देस कितना एक इनको हल कर लो दोन पहले से था, अगर इस तरह से बराबर आएगा दोनों पक्ष तो इसका मतलब आपकी भाग सही होगी और निथा गलत मानी जाएगी, समझने की कोशिश करो बस इतना ही समझना है, अगर इस तरह से कोई भाग देते हो, अगर ये सूत्र अपलाई होता है, लाइश्ट में दोन दो से भाग कर दिया, अब इसको दो नवा ठारा जाता है ना, चलो मानलो कि हम साथ बार ले गए, जान बूच कि मैंने गलत किया, दो सत्य चौदा, छे लिखा ना, अब देखो ध्यान दो, बीस बराबर हम लिखेंगे, दो गुड़े साथ, लेकिन अभी गौर से देखना, इस तरह से आप करोगे तो 14-26 हो जाएगा, लेकिन ये भाग अभी गलत नहीं हुई है, क्यूंकि अभी एक बार और भी जा सकती है, लेकिन ये गलत तब होगी जब इसको ज्यादा बार ले जाए, ज्यादा बार कैसे, जैसे इसे हम 8 बार ले जाए, ज्यान दो, 8 बार ले जाओगे, तीन मार करो, तीन सते 21 ले जाओ चलो, 21, अब घटाने पितना आएगा, एक मानलो मने लिख दिया, ठीक है, माइनर फेक आएगा, अब इसको यहाँ पर रखो, अब इसको यहाँ पर रखो, देखो, सही होता है, क्या ये, सही नहीं होगा, अगर आप एक रखोग चलिए देखते हैं उसका अलगोर्दम क्या है, अब देखिए, इसमें हम आपको बुक वाला कुश्चन करवाने जा रहे हैं, ध्यान से देखना, पहला कुश्चन कहरा है, एक्सरसाइज 1.1, क्लाश 10 की एंसी आटी मेर्थ है, कहरा कि निमनलिकी संख्याओं का HCF, यानि की निकालने के लिए यूकलिट विभाजन अलगोर्दम का परियोग कीजिए, देखो यूकलिट विभाजन की अलगोर्दम क्या है, अलगोर्दम का मैंने पहले ही आपको अच्छे से डिस्क्रेप्शन बता दिया, डिस्क्राइब करके कि अलगोर्दम मतलब होता क्या है, कहन कि आफ होते हैं वहीं उसके लिखते लाते हैं चरनें ऑनको करना है देखो तो ट्यक्किन क्या लिखोगे appson यह फिर आप चाहो तो लिखो यह ना लिखो लो ने तो आप लिख सकते हो शरंखफायश्ट 8 illness में गस्चा करेंगे सबसे छोटी संह्खया देखेंगे इन दोनों में कौन सी संह्खया छोटी है ठीक है सबसे पहले हम कि चोटी संखया के चुनते हैं ठीक है अगर इसे देख रहे नोहर प्रकासन की बुक से देख रहे हो तो आपका उसमें 1a है अभ्यास 1a है परिस्नावली 1a ठीक है कि सबसे पहले हम सबसे छोटी संख्या कि प्राप्त करते हैं ऐसे लिखो कि बना के लिखना है संख्या प्राप्त करते हैं कि जो की कि 135 है मतलब इन दोनों में छोटी कौन सी संख्या 135 है यह आपको सब सीरियल भाई करना हर एक स्टेप क्यूंकि इसको आपको दिखाना है अल्गोरिदम का मतलब ही है दूसरे नंबर पर क्या करेंगे आप लिखो दूसरे नंबर पर इसके बाद आगे लिखो अब यूकलीड विभाजन परमेइका यूकलीड विभाजन परमेइका से मतलब आप पुना यूकलीड विभाजन परमेइका से क्या करोगे आप हल करोगे रखो तो दोस्तों यूकलीड विभाजन परमेइका मैंने आपको बताया था कि भाज बराबर भाजक गुड़े भा को भाग करेंगे मैंने भाग कर दिया 135 से 225 में आप देखोगे 90 सेजफल आया है एक क्या है भाग फल आया है तो यूकलिट विभाजन परमेइका में हम क्या करेंगे जो हमने अभी तक बड़ा था भाज बराबर भाजक भाग फल वाला तो भाज कितना है 225 इक्वल भाजक 135 गुड़े भाग फल धन सेजफल चुकि यहां जो सेजफल आया कितना है 90 आया है हम इसको इस परकिरिया को इतनी बार करेंगे जब तक ये सेजफल जीरो ना आ जाए तब तक इस परकिरिया को हम चरणबंध तरीकी से आगे बढ़ाते जाएंगे ठीका इत चुकि सेजफल नब्बे प्राप्त होता है आताहा यह परकिरिया हम दोराएंगे होता है आताहा यह परकिरिया हम पुना दोराएंगे अब नीचे लिखो चरणड दो से भाई जितना चरणड इसमें करना है जितना इस्टेप करना है सब लिखते जाओ फटा-फट इसको ज को चरण 2 से आप क्या करोगे अब आप 90 से भाग करोगे किसमे 135 में जैसे आप अभी तक ओपड़ते आए हो मासा पड़े हो ना भाग विदी वाला वैसे ही करना यार यह अब 90 से भाग करना किसमे 135 में अब आपको ऊपर वाले से कोई मतलब नहीं है सब्सक्राइब करना है यह में रफ कर रहा हूं इसको आपको एक जाम में दिखाना है इसको रफ में करना यह दिखाना बस ठीक है तो दोस्तों अगली भार में भाजक कौन बन गया था 135 ना यहां भाजक 225 था यहां 135 है भाग फाल 90 है तो यहां पर हम क्या लिखेंगे 135 बराबर 90 गुड़े कितना बार गया एक बार धन 45 ना यही तो यह हो गया पर किरिया तीन नंबर हो गई चरण नंबर तीन हो गया इतना लिख लो तब हम आगला इस टब बताते हैं आपको हो गया इतना जल्दी जल्दी करो फटा पट चुकी समझने की कोसिस करो यार यह जो बगल में भाग वाला हो रहा है इसको नहीं लिखना एकजाम में सिर्फ इधर जो मैं कर रहा हूं लाइन के बीच बीच जिधर कुश्टन लिखा इतना ही दिखाना आपको इपेपर में इसको आपको खुद से समझना है वागल वाला जो इधर हो रहा है चलो हो गया लिख लिया आगे बढ़ते हैं अब यही पर किरिया हम फिर से दोराएंगे याद रखना अब हमें उपर वाले से कोई मतलब नहीं है अब 45 क्या बन गया भाजक बन गया 90 जो है यह भाज बन ग ठीक है बस 45 से भाग दिये हो 90 में दिये हो तो लिख दो 90 बराबर 45 गुड़े दो धन जीरो देखो तीसरे चरण में क्या हुआ सब जीरो हो गया ना मैंने यही कहा था कि जब जीरो आ जाएगा उसी पर खतम हो जाएगा अब यहां देखो जीरो आ गया सेजफल जीरो आ गय सेजफल जीरो पराप्थ हुआ आताहां तीसरे चरण में भाजक 45 द्वारा हमें सेजफल जीरो पराप्थ हुआ आगे लिखो इसलिए इसलिए एक सो पैंतीस वा दोसो पत्चीस का एचसी अफ बराबर 45 है समझ गए ना इसलिए एक सो पैंतीस वा दोसो पत्चीस का एचसी अफ बराबर क्या है तो यह थी यूकलिट विभाजन पर मेरिका की पूरी थेओरी थी आप इसे समझ गए होंगे पूरी पूरी तरह से हर जगा अपलाई हुई है जो भी मैंने आपको पहले डिस्क्राइब कर दिया है और मनोहर परकासन की बुक के अकारडिंग यह कुष्चन नंबर सत्मां है पहला अभ्यास का ध्यान से देखना 1.1 का है एंसे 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 अभ्यास 1 A है ठीक है तो आप एंसे एंसे या इसे पड़ा रहे हो तो 1.1 है दर्साइय का मतलब होता है सिद्ध कीजिए कि कोई भी धनात्मक भी समपुडांक जो है वह 6Q प्लस 1 या फिर 6Q प्लस 5 6Q प्लस 3 के रूप का होता इसको सिद्ध करके दिखाओ कैसे दिखाओ के देखो आपने अभी अभी पढ़ा है यूकलेट विभाजन अल्गोर्दम जिसमें आपने पढ़ा था एक कोल बी क्यू प्लस आर ऐसे तो कुछ था ना था ना तो चलिए उसी के आधार पर यह भी होगा आप लिखिए माना एक कोई धनात्मक पुडांक है नीचे हल लिखो उसके बार लिखो माना एक कोई धनात्मक पुडांक है देखो लिखते चलो तभी मज़ा आएगा धनात्मक पुडांक है तथा बी बराबर छे बी बराबर छे क्यूं मान रहे है क्योंकि जो यूकलेट विभाजन अल्गोर्दम आ रहा है उसके अनुसार यहां बी की जगा पर छे है ठीक है तो बी बराब से जब कोई धनात्मक पुडांक हो जाएगा भी बराबर छे हो जाएगा तो यूकलेट विभाजन अल्गोर्दम कुछ और से बनेगा बनेगा ना आगे लिखो जहां क्या है जो आर है वो जिरो के बराबर हो गया जिरो से बड़ा हो गाया यह जी स्टे dating विभाजन अल्गोर्दम का सूतर में ही सूत्र क्लियर किया ना और आगे क्या होगा इसका मान जो आप देखे हो बी के बराबर मतलब यह अ करने का है कि जो आरकमान है वो हमेशा हमेशा 20 से छोटा होता है यह ना यानि भाजक जो है हमेशा सेस्पल से छोटा होता है लेकिन यहां क्या होगा यहां जो आरकमान है वो 6 तक हो सकता है बस उससे बड़ा या उससे मतलब जादा नहीं हो सकता है क्यों क्योंकि यहां पर लि पहिला हाई है लिखो आता हाँ अब इतना मिली गया नीचे लिखो आता हाँ आर इकोल 0123 यह 456 मतब डाट डाट नहीं ओनली 6 तक क्योंकि 60 बन रहा है ना में ठीक है को करमसा है आप तक ही लिखो क्यों देखो 6 भी लिख सकते हो 5 तक ही लिखो क्योंकि यहां पर जो सिद्रकर के लाना 5 तक ही लाना 6 नहीं लाना है लिखो को करमसा किसमें रखना है जो आपका यूकलिट विभाजन अलगोरिधम का मुख्य स्ट्रेक्चर बना उसी में रखना है फटा फट रखते चलो चलो देखिए अब आपको कुश्चन नहीं दिखेगा लेकिन हल पूरा दिखेगा इस्टार्टिंग से चुकि हल हमने यहीं से स्टार्ट किया था पूरा दिख र आएगा एक्वाल सिकस क्यू आएगा बस इतने अगा लिखो जो की दोसे भीभाज यह विभाजे से सब्सक्राइग को बcast when सब्सक्राइब फ्संसे मतलब है यह दो से भीषराजिया विग आपर लिख लो जो की दो से भी भाज्य है अता sum है लिख लो होगे इतना आगे लिखो और बराबर अगर हम इसमें एक रख दें तो क्या आएगा पता है आपको लिखो ए बराबर अगर एक रखेंगे तो 6 क्यों धान एक आएगा क्यों बाई आर की जगाप एक रखोगे तेक आएगा न। आगे लिखो जो की क्या है दो से भी भाजे नहीं है अता भी सम है नीचे लिख लो जो की 2 से विभाज नहीं है अता बिसम है जो बोल रहा हूं उसको लिखना जो की 2 से विभाज नहीं है अता बिसम है आर बराबर अगर 3 रखोगे तो क्या आएगा तीन नहीं पहले 2 रखो तो 6 क्यूं धंदो आएगा लेकिन देखो यह बिसम नहीं आया है ना तो लिखो जो की 2 से विभाज नहीं है अता बिसम है इतना हो गया काओ इतना लएक लिए हो तो कुईस्टान में मि juvenile रहा हूं फिर मैं तोस्थे कोईस्चन जान दो कि देखे तो सुमें से लिखना कहां तक पता है हमें पांच तक में रखना है अन। हो नीचे दो तक रखने अरकमान तो भी सम्धन पुढ़ांक Eller बश्मार्थ दैंच तो जड़िए में पॉड़ा वार इसको लखो बार बार पर ईमार्द 중요 दोस्राद्विभाज पॉड़ांयों consortiael जो जो कि दोस्रा है एक भी लिख सकते हो जो कि क्या है बिसम धन पुड़ांक है ठीक है क्या है बिसम धन पुड़ांक है ऐसे लिखते चलो इतना लिख लिया अब नीचे आप लिख सकते हो आता हां अता क्या लिखना है फाइनल में आंसर लिख देना है जो भी आपको करना था वही बस लिखो यदी 6Q पहले 6Q आया था फिर 6Q 1 आया था फिर 6Q धन 2 आया था यह 6Q प्लस 2 कामा 6Q फ्लस 4 आए तो यह समधन पुढ़ांख है है ना यही तो हो तो संख्याएं समधन पुढ़ांख है ऐसा भी कुछ आपके बुक में है वो तो यह समधन पुढ़ांख है और यदि और यदि एकल 6Q धन 1 कामा 6Q धन 3 और 6Q धन 5 आये तो यह विसमधन पुढ़ांख है जहां Q एक पुढ़ांख है क्या करना था दर्साहिए कि कोई धनात्मक भी समपुढ़ांक 6Q प्लस 1 या 6Q प्लस 3 या 6Q प्लस 5 के रूपका होता है यह सिद्ध करना था तो लिख दो आता सिद्ध हुआ कि कोई भी धनात्मक भी समपुडांक 6Q-1 6Q-3 या फिर 6Q-5 के रूप का होता है जहां Q एक धन पुडांक है समझ गए फिर से सुन लो पूरा क्या करना है यहा तक लिखे यह तो पहला स्टार्ट इनकन सालूसन है से स्टार्ट हुआ था बाइसाहब एक मिनल भूछ आव यह तो शुरूआ है यहां फिर नीचे वाल कूर वहां तक लीक्शाहब लिखो समझ रहागा यहां पे लिखना यdı एकोल 6 Q कम h six q plus 2 कम 6 q plus 4 हो तो ये संख्याएं सम्धन पुडांक हैं नीचे यदि A equal 6Q plus 1, 6Q plus 3, 6Q plus 5 हो तो ये संख्याएं बिसम्धन पुडांक हैं नीचे लिखो आता है सिद्ध हुआ कि कोई भी भी सम्धन पुडांक 6Q plus 1, 6Q plus 3, 6Q plus 5 के रूप का होता है जहां Q धन पुडांक है बस इधने तो करना था ना एक परेड में 616 सदस्यों वाली सेना की एक टुकड़ी को 32 सदस्यों वाली एक आर्मी बैंड के पिछे मार्च करना है कहरा कि उनसा मोह कि अधितम संख्या क्या है जिसमें वो मार्च कर सकें Q नमबर 3 है ये आपका 10th के NCRT मैथ का लग गई आग जमाने में तो बचा क्या है अगर बच गया में तो फिर जला क्या है मैंनेत से ही मिलता है सब कुछ इस जहां में मेरे यार बला इन हाथों के लखीरों में रखा क्या है तो जो आप करोगे उसी पर आपका भाग बनाएगा तो किसी के कहने से भागे के भरोसे नहीं बेटनास से देखे इसमें एक चीज आप देख रहे होंगे परेड में 616 सदस्यों वाली सेना की एक टुकडी को जो है 32 सदस्यों वाली एक आर्मी बेंड के पीछे मार्च करना है पहले तो आप यह समझ लो मंतलब क्या होता है सेना नाम आप सुनें और इंडियार्मी 616 सदस से मंदाला मेंबर इंडियान आर्मी इक सेना मतलनी के या टुकडी मतलब होता चैसी आपने सुने होका बहुट सारी बिहार रेजिमेंटा कोबरा रेजिमेंट रेगी सब्सारी अलाग अलोग पार्ट में कि आर्मी बट्टी मतलब और उनको हिसाब से मनेज किया जाता है कि यह इस बया राजी yar 1908 sound ऐसे आर्मी के जवान मतलब सलूट करते हुए चलते हैं या फिर आप पुलिस लाइन अगर आपके आसपास है तो देखो उसमें जो पुलिस के जवान है वो लोग मार्च करते हैं जब 26 जनुरी या 15 अगस्त मना जाता है इसके अलामा और भी जो करिकरम होते हैं तो इसी को ब मार्च कर सकें इसमें चीज और है इसमें अस्तंबो की संख्या समान है यह भी तो कहा है ना देखो अस्तंबो की संख्या समान है मार्च करना है दोनों समुहों को समान संख्या वाले अस्तंबो में मार्च करना है दोनों समुहों को समान अस्तंबो वाली संख्या में मार्च अगे लिखे है कि दोनों समुहों को समान संख्यावाली संख्या में मार्च करना है। संख्या उसके बाद फिर को लिखना उन अस्तंभ के अधिक्तम संख्या क्या है. बस वहाई इस समान वाल बीच में लिखना है. d협नों समान आस्तंभ वाली संख्या में मार्ज करना है. अब देखो इसमें आपको एक लाइन अस्तम्ब का मतलब होता है से खड़ा खड़ा ठीक है जैसे कोई चीज खड़ा है तो यह अस्तम्ब यह अस्तम्ब का रूप है यह पंकिती का रूप है तो दोनों में अंतर समझे लो अप ठीक है तो इस तरह से आप देखिए according to the question कह रहा है कि इसमें आर्मी की दो टुकड़ी है पाइले टुकड़ी में 616 सदस हैं दूसरी में 32 सदस हैं यही न तो आप इसे लिखोगे कांपी में आप लिखिए प्रसना अनुसार जो मैं बोल रहा है उसको लिखते जाए क्योंकि सब कुछ हम बोर्ड मे लिखने सकते हैं प्रसना अनुसार आर्मी की टुकड़ीयों के दो समू है और समू में अस्तंबो की संख्या एक समान दी गई है समू में अस्तंबो की संख्या एक समान दी गई है उसके बाद लिखना पाहली टुकड़ी में पाहली टुकड़ी में जमानों की संख्या बरा संख्या बराबर 616 फिर आगे लिखो दूसरी टुकड़ी में दूसरी टुकड़ी में जमानों की संख्या बराबर कितना है कहरा कि 32 सदस्यों वाली आर्मी बेंड के पीछे मार्च करना मतलब 32 है ठीक है इसे नोट कर लो जल्दी से इसमें कुछ ज्यादा है नहीं लगबग बस सब पूरा हो चुका है अब एक बात यहां पर आप समझ लीजिए मैंने बहुत पहले बताया था जब अधिक्तम या निउन्तम का बात आए अधिक्तम मतलब HCF हर जहां पर अधिक्तम या बड़े से बड़ा आपने सुना होगा कि वो बड़ी से बड़ी संख्या ग्याद कीजिए तो बड़ी से बड़ी जहां है वहां HCF छोटी से छोटी जहां है LCM तो यहां पर अधिक्तम संख्या निकालना होगा इतना बात अमने दिमाग में समझ लो बस अब लिखो प्रसना नुसार अस्तंबो के अधिक्तम संख्या ज्यात करने के लिए हमें HCF निकालना होगा अगर question नहीं लिखा तो screenshot ले लो जल्दी से फटा-फट बिल्कूल बिना देर करे हुए अब हम उपर question को हल करेंगे लिख लिया Euclid Vibhajan Parmica से तो Euclid Vibhajan Parmica से आप क्या करेंगे नंबर आपके पास 2 है 1616 ए 132 आप जानते हैं कि ये ऐसे आप भाग देंगे छेस्सो सोला ये क्या है रजह एंफ़ इंदर साइड इसका तरीका सीख लो आपको मैंने करके दिखाया था 616 इसमें 32 से बात करोगे तो कितना बार जाएगा करके देख लो आप जल्दी से कर लो कितना बार जाएगा लगबाग 19 बार जाएगा पहले एक बार जाएगा तो यह 32 इसमें से घटाओगे 9 आएगा 5 में से 3 जाएगा 2 और यह 6 उसके बाद आपका 9 बार जाएगा 9 दुना 18 और नौत्रिक 27-28, 288, उसके बाद जब इसको घटाओगे, आप लोग तो देखो कितना आएगा, आठाएगा लगबगना, कितना आएगा आठाएगा ना, तो देख लो, ये हो गया, अब आपने पढ़ा था, कौन सा, भाजे बराबर, भाजे कुड़े भागफल तनसेसफल, हिंदी में मैंने बताया था, जबकि यूकलिट विभाजन का जो परमिय है, वो क्या कहता है, A equal BQ plus R, ना, तो ये मान क्या है, A है, A मतलब जो आपका डिवीडियन्ड है, यानि की भाजे, BQ, B मतलब आपका जो, B मतलब क्या होगा, Q, Q मतलब कॉसियन्ड जो उपर जाता है और B का मतलब भाजक, यानि 32, ठीक है, तो आप इसे लिखो कि 32, गुड़े 19, धन 8, देखो यूकलिट विभाजन परमिय में आपने सीखा था, कि ये पहला चरण हो गया, ये चरण हम तब तक दोराते हैं, जब तक सेस पल 0 नहीं हो जाता है, अब नीची आप एक लाइन औ तो ठीक है, आता ये किरिया हम तुबारा फे दोराएंगे, तो दुबारा से दोराओंगे मतलब क्या, इसको लिख लिख लिए हो ना, दुबारा से दोराने का मतलब ये है, कि जैसे आप भाग विदी से हच सी एफ करते थे, आप आठ इधर लिख लो, और ये 32 ये लिख ल आ गया, अब नीचे लिखो, चूकी, चूकी, सेसफल 0 आता है, आता भाजक 8 पराप्त हुआ, इसलिए 616 तथा 32 का HCF 8 होगा, देखो यार लिखो, देखो नहीं, कुछ लोग तो मूह देख रहे होंगे, कि लिखतें तो छाप लें, जब हिंदी भी नहीं पढ़ना आता, त हम दोगे, ठीक ना, इसलिए लिखो, चूकी, सेसफल 0 आता है, आता भाजक 8 पराप्त हुआ, ठीक, नीचे लिखो, या फिर भाजक 8 है, अपने हिसाब से लिख सकते हो, मतलब समझो बस, फिर नीचे लिखो, इसलिए 616 और 32 का HCF 8 है, उसके बाद आगे क्या करोगे, अब नीचे जो पूछा था मुख्य कह रहा था कि एक बार कुश्चन फिर से देख लो तो मैं उत्तर लिखवा देता हूं, उत्तर तो आ गया, कुश्चन कह रहा था कि किसी परेड में 616 सर्दस्यों वाली सेना की टुकडी को 32 सर्दस्यों वाली आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है दोनों समुहों को समान संख्या वाले अस्तंभो में मार्च करना है तो उन अस्तंभों की अधिक्तम संख्या ग्याद कीजिए जिससे की वह मार्च कर सकें जिसमें वह मार्च कर सकते हैं, ऐसे हैं तो अब नीचे लिखो अस्तंभों की अधिक्तम संख्या आठ होगी आता है अस्तंभों की अधिक्तम संख्या आठ होगी देखे जो बोला जाता उसको आप लोग लिखा करिए आप बच्चे नहीं है कि हम बोर्ड पे काखा गागा लिखेंगे तब छाप लोगे